हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह के बज रहे हैं वही आठ और आज Kavya जा रही हैं School लगभग डेढ़ पौने दो साल के बाद। तो Kavya मेरी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, इतनी ज़्यादा खुश है कि रात से ही सुबह मतलब पाँच बजे ही उठ गई थी, मम्मी तैयार हो जाऊँ तैयार हो जाऊँ, लेकिन जाना तो मतलब नौ बजे है घर से निकलना, तो फिर मैंने उसको रोक दिया। और ये देखिए शिवाय अभी सो रहे हैं, तो मेरा भी वही झाड़ू पोछा नहाना धोना सब चल रहा है। तो इस रूम में मैं पोछा वोछा सब कर चुकी थी, तो मेरी Kavya को मैंने बोला कि दिया जला दो। वैसे भी ये सुबह सबसे पहले पूजा Kavya की ही होती है, उसके बाद मेरी होती है सारे काम करके, क्योंकि इनकी क्लासेस रहती है तो बच्चे मेरे जल्दी नहा लेते हैं और फिर ये जा रही हैं मतलब School. तो मैंने आज इनको लंच बॉक्स ले कर के जाना है और आज इसका एग्ज़ाम है, तो मैंने लंच बॉक्स में दिया है इसको आलू की सब्ज़ी और पराठा। तो ये देखिए Kavya को करते हैं बाय बाय।
गाइस गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? और अभी टाइम हो रहा है दस बज रहे हैं। तो Kavya को School भेजने के बाद तो आज खाली सिर्फ Kavya का ही School था और आज एनएस करके ऐसे कुछ ऑल इंडिया लेवल पे कोई एग्ज़ाम है सारे स्कूलों में, तो Kavya भी उसमें सेलेक्ट थी, तो एग्ज़ाम देने के लिए गई है। तो School वगैरह भेजने के बाद झाड़ू पोछा डस्टिंग सारी सब कुछ करने के बाद नहाना धोना और मेरी पूजा भी हो चुकी है, सब हो गया है। और अब बनाना है खाना। और दूसरी बात, जो भी हॉल में डेकोरेशन वगैरह की थी या फिर बाहर, तो वो सारा मैं हटा दूंगी, क्योंकि आपको पता ही है हमें जाना है घर, तो उससे पहले ही वो सारी चीज़ें मैं हटा दूँगी। क्योंकि क्या है ना, बालकनी अंदर का तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो बालकनी में जो झालर वगैरह लगी है इतने दस बारह दिन में धूप में सारी चटक जाएगी, ख़राब हो जाएगा सब कुछ, तो इस वजह से। और पौधों को पानी वानी खूब अच्छे से देना है मुझे, तो ये सारी चीज़ें मतलब दस बारह दिन क्या है, ये तो पहले ही आ जाएंगे एक दो दिन में ही, और मेरे को थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो चलते हैं, वो सारे काम हम करते हैं आपके साथ में, तो क्योंकि लेट ना हो। और सब्जी वगैरह मैंने बना ली, मतलब बना क्या ली आपको पता ही है <laughs> कि, और बस खाली दाल और मुझे वो बनाना है, दाल चावल और ये सब, और खाना तो पूरा ही बनाना है, बस खाली तैयारी है। तो देख रहे हैं मेरी किचन भी नीट एंड क्लीन पड़ी है, थोड़ा सा ही करना है सब। आज बहुत ज़्यादा ज़्यादा सुबह से काम हो गया। और ये देख रहे हैं ये सारे, ये सब कुछ, ये सारे तोरण, ये जो, जो भी है लटकन वगैरह, ये सब मैं हटा दूंगी। और इधर बालकनी में भी लगी हुई है, ये देखिए ये सब, क्योंकि ये कि ना प्लास्टिक होता है तो ये ख़राब हो जाएगा अगर अभी इसको मैंने हटाया नहीं। वैसे भी अब हो गई दिवाली, तो वैसे तो देवउठान एकादशी तक रखा जाता है, फिर उसके बाद ही हटाते हैं, लेकिन जाने दो मैं अभी ही हटा दे रही हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना।
तो ये सारी लड़ी वगैरह उतारने के बाद और उधर ना खाना मेरा बन ही रहा है, दाल वगैरह बन रही है, चावल, सब्ज़ी, रोटी सब पूरा खाना। मैंने कहा फिर आज मतलब शाम तक का पूरा हो जाता है। दिन में अगर पूरा कंप्लीट खाना ले लो ना तो शाम तक का कोई और नहीं रहता। ये सारी लड़ियाँ उठा करके मैं सुरक्षित रख दूँगी, क्योंकि ये सब चीज़ें ऐसी हैं ना, एक बार आप ले लो तो कम से कम दो तीन साल तो अच्छे से चली जाती हैं। नेक्स्ट टाइम हमारी ये सब चीज़ें काम आ जाएँगी। तो अभी कुछ कुछ चीज़ें जो मतलब दिवाली पे बनाई थी नमकीन, नमक पारे, समोसे, ये सब कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा बच गया है। तो क्या है, घर पर इसे छोड़ नहीं सकते क्योंकि ये इतने दिन में ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से और रास्ते में हमारे काम आ जाएगा तो ये सारी चीज़ें मैंने पैक कर ली है क्योंकि जाना है तो फिर सारे काम भी समय समय से होते रहें। तो उसके बाद ये सारे बॉक्सेस खाली हुए थे और अगर इनको ना आप दो चार दिन के लिए भी ऐसे ही रख दो तो ये इनकी, इनमें अजीब सी स्मेल आने लग जाती है तो ठीक नहीं रहता। तो मैं तुरंत का तुरंत इन सारे बॉक्सेस को धुल के उसके बाद धूप में सुखा दूँगी ताकि हमारे ये बॉक्स वगैरह सब अगर लौट के आए भी कोई सामान रखना है तो सब साफ़ सुथरा रहेगा। उसके बाद ये दाल हमारी बन चुकी है तो दाल में सिंपल मैं जीरा और हींग का तड़का दूँगी। हमारे यहाँ प्याज वाली दाल बहुत कम ही खाई जाती है, कभी कदार ही हम बनाते हैं, ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए हमारा खाना बनकर तैयार हो गया है, सब्जी, रोटी, चावल और दाल और साथ में है आज अचार। तो आ जाइए आप लोग भी हमारे साथ दोपहर का खाना खा लीजिए और हमारे भोजन का आनंद लीजिए। तो अभी फटाफट से मेरे को आज बहुत सारे काम है तो आपको पता ही है कि जब कहीं हम बाहर जाते हैं तो फिर बहुत सारे काम एक्स्ट्रा निकल आते हैं। तो साथ में है गुलाब जामुन जो कि दिवाली का ही अभी चल रहा है। उसके बाद हम लोग गए हैं मार्केट। मार्केट तो नहीं मतलब हमारे घर के पास में ही आपको पता है, हम जहाँ रहते हैं भुसावल में तो वहाँ पर केला बहुत ज़्यादा होता है। तो केले के चिप्स बन रहे हैं इस तरह से, केले को छील करके फिर इस मशीन में डाल देते हैं और चिप्स कट कट के कढ़ाई में चले जाते हैं और तल जाते हैं। तो ये देख सकते हैं आप। और दूसरी बात आप देख सकते हैं किस कितनी ज़्यादा मतलब कारखाने में गंदगी वगैरह है। तो इस तरह से बस यही एक कारण है कि हम लोग बाहर की चीज़ें इग्नोर करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ भी फैमिली में मतलब क्योंकि उन लोगों ने देखा नहीं है तो उस चीज़ को जब कभी भी हम कोई चीज़ देखते नहीं हैं तो हमें लगता है अरे ये तो सफाई से ही बनी होगी और हम लोग उसको मतलब ले लेते हैं।
तो अभी हमारे बैग पैक हो रहे हैं यहाँ पर। और उसके बाद पता है ये मेरे ऊपर बहुत ज़ोर चिल्ला रहे थे कि दवा दो दिन हो गए लाए हुए और दवा नहीं तुम टाइम से खा रही हो। तो मेरे को दवा ला के दी गई, कम से कम चार पाँच टैबलेट थी, मैंने इकट्ठा निकल ली तो मुझे बहुत ज़्यादा अंदर से गंदा लग रहा था, लेकिन क्या है परेशानी है तो दवा खानी ही पड़ेगी। तो चलिए फाइनली हमारा बैग वगैरह पैक हो गया, क्योंकि ना रोज़ ही मैं थोड़ा थोड़ा रख रही थी, फिर भी कुछ ना कुछ छूट ही जा रहा था। आप समझ सकते हैं पाँच मेंबर का बैग पैक करना थोड़ा सा टफ हो जाता है और हमारी फैमिली में आपको पता ही है पाँच लोग हैं। तो कल आपने देखा था मैंने पेड़े बनाए थे तो पेड़े मैं घर लेकर के जाऊँगी थोड़े सबके लिए, चिप्स है, पेड़े और मैं और दूसरा ना लौकी की बर्फ़ी वगैरह दिवाली की बची हुई थी तो अब की बार मैंने मेरे यहाँ मिठाइयाँ वगैरह बन गई थी तो बच गई थी। उसके बाद अब मैं जा रही हूँ अपने आप को टाइम देने, क्योंकि साथ में ही अपने आप को टाइम देना बहुत ज़रूरी है। तो अभी मैं करने जा रही हूँ हिमालय का पील ऑफ़ तो इसको मैं इस तरह से पूरा फैला लूँगी अपने फेस पर। और ये आप एक बार ना फेस पे यूज़ करने से पहले आप हाथ पर इसको लगा करके आठ से दस मिनट के लिए सुखा करके ट्राई कर लीजिए कि मतलब आपकी स्किन को सूट कर रहा है तो उस अकॉर्डिंग है आपको करना है, ये नहीं कि आप डायरेक्ट फैला लें। तो इस पील ऑफ़ को मैंने फैलाने के बाद और इसको अच्छे से सूखना है, सूखने देना है आठ से दस मिनट के लिए। उसके बाद ये देख रहे हैं किस तरह से स्किन निकलती है, बस इस तरह से इसको धीरे धीरे खींचते जाना है। और आप ध्यान रखें थोड़ा सा कि आप मतलब बहुत सावधानी के साथ में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बहुत ही ईजी वे में ये निकल आया आराम से। तो देख रहे हैं फेस पे थोड़ा सा ग्लो आया है तो जाना है शादी में तो थोड़ा सा तो ये सब चीज़ें बनती है तो आप इस तरह से पील ऑफ़ आप भी कर सकते हैं जो लोग जिस, जिन्होंने कभी भी यूज़ नहीं किया है। तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मैं फेस को क्लीन करके आ गई हूँ तो अभी देख रहे हैं आप फेस पे हल्की हल्की चमक आ चुकी है। और नेक्स्ट स्टेप है हमारा हिमालय का फेस पैक, जो कि इस तरह से बस फेस पैक को लेना है और इसमें कोई कुछ भी नहीं मिलाना है, सिंपल सा इसको अपने फेस पे फैला लेना है। एक्चुअली ब्रश हमारे ना मिल नहीं रहे थे कहीं और मेरे को हो रहा था लेट, तो मैंने कहा जाने दो, उंगली से ही फैलाते हैं इसको। तो ये फेस पैक को मैंने इस तरह से पूरा फैला लिया है अच्छे से और कोई मतलब दिक्कत नहीं होती है। बस ये एक सावधानी करनी है कि जब फेस पैक फैला लें तो बोले ना, क्योंकि वो चटकता है ना तो स्किन को वो दिक्कत दे सकता है। और सेम मैं वही कहूँगी कि फेस पैक को भी आप एक बार अपने हाथ पे लगा करके ट्राई कर लीजिए, उसके बाद ही आप अपने फेस पे अप्लाई करिए, डायरेक्ट मत अप्लाई। उसके बाद मैंने जब फेस पैक मेरा अच्छे से सूख गया तो मैंने लिया थोड़ा सा गुलाब जल हाथों पे और गुलाब जल को इस तरह से फेस पर लगा करके ये कुछ स्टेप मैंने दिए दिए हैं जो कि आप भी आसानी से घर पर कर सकते हैं। तो इस तरह से अपने आप कुछ खर्चे की को बचा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आप मार्केट में लग कर आने जाओ Parler में तो चार से पाँच सौ रुपये का खर्चा आ जाता है। तो ये सारे सारा कुछ मैंने अपने फेस पर, घर पर ही अप्लाई किया है और आप देखिएगा बहुत अच्छा ग्लो आएगा। तो ये कुछ तरह, कुछ इस तरह के स्टेप हैं जो कि आप आराम से, और अगर आप हमें बताएँगे कमेंट करके कि आपको फुल वीडियो फेशियल का देखना है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। ये तो अभी शॉर्टकट है, ऐसे ही जल्दी जल्दी में हुआ है। उसके बाद एक हैंकी को गीला करके हम इस तरह से इसको सारे को साफ़ कर देंगे, हटा देंगे अपने फेस से। और उसके बाद फिर मैंने फेस को थोड़ा सा धुल लिया है पानी से और ज़्यादा रगड़ना नहीं है, बहुत ही क्योंकि फेस की स्किन ना थोड़ी सी नाजुक होती है, उस हिसाब से ही करें। और हाँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो ये देखिए कितना ज़्यादा ग्लो आया, अच्छा लग रहा है। तो चलिए जल्दी जल्दी से लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए bye, good day, take care.